आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि सुदूर का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले सुदूर का अर्थ समझते हैं। सुदूर का अर्थ होता है बहुत दूर या अत्यंत दूर, यानी कि कोई भी चीज़ जो बहुत ज़्यादा दूर हो तो उसे हम सुदूर कहते हैं। तो सुदूर का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द हो सकता है निकट, और निकट का अर्थ होता है बहुत करीब या पास में। तो आइए अब हम सुदूर और निकट को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि उन्होंने सुदूर गाँवों में जाकर वहां के लोगों से मुलाकात की, या फिर आप कह सकते हैं उसके घर के निकट एक सुंदर पार्क है, या फिर आप कह सकते हैं सुदूर देशों की यात्रा एक रोमांचक अनुभव हो सकती है, या फिर आप कह सकते हैं कि हम निकट भविष्य में एक महत्वपूर्ण निर्णय लेने वाले हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।